तो फाइनली बच्चों, जिस वीडियो का आपको इंतजार था वो वीडियो आपके आ चुका है। नमस्कार बच्चों, स्वागत आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। अगर आप कक्षा टेंथ के विद्यार्थी हैं और बोर्ड परीक्षा 2022 में शामिल है तो इस वीडियो को आपको कंप्लीट देखना है। और आज के इस वीडियो में मैं आपको कक्षा दस English का एक ऐसा पेपर बताने वाला हूँ जो आपके इस बार बोर्ड परीक्षा 2022 में आने वाला है और बहुत ही इंपॉर्टेंट पेपर है English का। तो इस वीडियो को आपको कंप्लीट देखना है और एग्जाम से पहले English का ये पूरा पेपर आपको अच्छे से तैयार करना है। अगर आपने एग्जाम से पहले ये पूरा पेपर अच्छे से तैयार कर लिया तो English के पेपर में आप 80 में से 80 नंबर फोड़कर आओगे। तो यहाँ पर सबसे पहले आप देख सकते हैं कि कक्षा दस English का ये आपके पेपर है और यहाँ पर जो टाइमिंग है वो भी आप देख सकते हैं दो घंटे पैंतालीस मिनट, यानी दो घंटे पैंतालीस मिनट का जो टाइम है वो इस बार आपको मिलने वाला है। और इस बार जो आपके English का पेपर है वो भी आपके अस्सी नंबर का आने वाला है। तो सबसे पहले आप यहाँ पर जो जनरल आपके लिए जनरल इंस्ट्रक्शन दे रखे हैं, यानी जो सामान्य निर्देश दे रखे हैं उनको आप पढ़ सकते हैं। और सबसे पहले पेपर में आपको सेक्शन ए मिला है और सेक्शन ए में आपकी रीडिंग है, ओके, यानी रीडिंग वाले क्वेश्चन है। और यहाँ पर पहला क्वेश्चन आपको दिया गया है कि read the following passage and answer the questions, यानी ये आपके पैसेज है, इस पैसेज को आपको ध्यान से पढ़ना है और इस पैसेज के अंदर जितने भी आपको क्वेश्चन दिए गए हैं सारे क्वेश्चन आपको अच्छे से याद करने हैं। यानी यहाँ पर टोटल ये जो पैसेज है वो आपके छः नंबर का है और छः नंबर आप आराम से बना सकते हैं। पैसेज आपको अच्छे से तैयार करना है। तो यहाँ पर इसमें पहला क्वेश्चन आपको दिया गया है, आप पढ़ सकते हैं अच्छे से कि in appearance they look like a cone shaped mountain. Okay, इसमें ऑप्शन वाले यानी जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है वो आपको दे रखे हैं। तो इसमें कौन सा ऑप्शन आपके सही होने वाला है उस पर आपको वो ऑप्शन आपको लिखना है अपनी नोटबुक में। और ये आपके सेकंड क्वेश्चन है और ये आपके तीसरा क्वेश्चन और ये आपके चौथा क्वेश्चन। चौथा क्वेश्चन है आपके फिल इन द ब्लैंक्स, यानी ये जो आपको रिक्त स्थान दिया गया है इस रिक्त स्थान में आपको भरना है। यहाँ पर आपको दो वर्ड दिए गए हैं, इनमें से एक वर्ड आपके रिक्त स्थान में आने वाला है। और पांचवा क्वेश्चन है आपके write the answer of the following, यानी इसमें आपको दो क्वेश्चन दिए गए हैं, इन दोनों क्वेश्चन के आपको आंसर लिखने हैं। उसके बाद में सेकंड क्वेश्चन आपको दिया गया है। सेकंड क्वेश्चन है आपके कि read the following passage and answer the questions, यानी ये भी आपको पैसेज दिया गया है तो इस पैसेज को भी आपको ध्यानपूर्वक अच्छे से पढ़ना है और इस पैसेज के अंदर जितने भी आपको क्वेश्चन दिए गए हैं सारे क्वेश्चन आपको अच्छे से याद करने हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं। और उसके बाद में तीसरा क्वेश्चन है आपके ग्रामर का, यानी यहाँ पर लिखा हुआ है ग्रामर। तो यहाँ पर तीसरा प्रश्न है आपके कि choose the correct form of the verb, यानी इसमें आपको करेक्ट फॉर्म लिखनी है। यहाँ पर पहला जो सेंटेंस है वो आप देख सकते हैं कि प्रेजेंटली सी, और यहाँ पर आपको वर्ब दी गई है स्किप द रोप, तो इसमें कौन सा ऑप्शन है वो आपके सही होने वाला है वो आपको अपनी नोटबुक में लिखना है। और दूसरा प्रश्न आप देख सकते हैं कि द एवरेज स्टूडेंट, और यहाँ पर टॉप है ये आपके वर्ब है द स्कूल दिस टाइम, तो इसमें भी आपको चार ऑप्शन दे रखे हैं, जो ऑप्शन आपके सही होगा वो आपको लिखना है। तीसरा प्रश्न है आपके we draw the map by that time, तो इसमें कौन सा ऑप्शन आपके सही होगा वो आपको अपनी नोटबुक में लिखना है। उसके बाद में चार नंबर है आपके हाफ ईयरली एग्जामिनेशन, और यहाँ पर कॉमर्स, ये आपके वर्ब है इन दिसंबर नेक्स्ट मंथ, तो इसमें भी आपको चार ऑप्शन दे रखे हैं, जो ऑप्शन आपका राइट होगा सही होगा वो आपको बताना है। और उसके बाद में प्रश्न संख्या चार है आपके कि change the following sentence into indirect speech, यानी इनडायरेक्ट स्पीच में आपको चेंज करना है, ये आपके डायरेक्ट स्पीच में दे रखा है। तो इसमें पहला सेंटेंस है कि Vishnu said, Vishnu said Ganesh did not beat him, okay. और दूसरा सेंटेंस है कि the student said to the teacher I shall work hard. और उसके बाद में पांचवा प्रश्न है कि combine the following pair of the sentence, इसमें आपको कंबाइन करना है, यानी वूम का प्रयोग करना है पहले में कि they the boy got 90% mark I taught him, तो इसमें आपको वूम का प्रयोग करना है। और दूसरा है आपके कि this is the village I was born here, और इसमें आपको वेयर का प्रयोग करना है। उसके बाद में प्रश्न संख्या छह है आपके change the following sentence into passive voice, यानी आपको दो एक्टिव वॉइस दे रखे हैं, इन दोनों को आपको पैसिव वॉइस में बदलना है। लेट हिम टेक गाइडेंस, तो ये पहला सेंटेंस है। और दूसरा है कि who can solve this question, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट पेपर है, पूरा पेपर आपको अच्छे से याद करना है। उसके बाद में प्रश्न संख्या सात है आपके कि frame question to get the following answer, my name is Kaushal Kumar, इसको आपको फ्रेम क्वेश्चन में चेंज करना है। और प्रश्न संख्या आठ है आपके add question tag to the statement given below, few student obtain 99 percentage mark, okay. तो इसमें आपको टैग क्वेश्चन का प्रयोग करना है। और उसके बाद में क्वेश्चन नंबर नाइन है आपके फिल इन द ब्लैंक्स, यानी इसमें जो रिक्त स्थान दिए गए हैं इन रिक्त स्थान को भरना है। पहला आप देख सकते हैं कि the rainfall is declining the declining the his increased, तो इसमें आपको एक तो आपको दे रखा है दो और एक आपको दे रखा है एंड, और सेकंड में वाइल और वेन का प्रयोग करना है, और तीसरे में एज will as आएगा या फिर और आएगा। ओके, तो रिक्त स्थान दिए गए हैं, इनको आपको सही से लिखना है। और उसके बाद में सेक्शन बी है। सेक्शन बी में आपको यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं कि answer the following question in 40-50 word, यानी इसमें जितने भी क्वेश्चन दिए गए हैं प्रत्येक क्वेश्चन का जो आंसर है वो आपको 40 से 50 वर्ड में लिखना है। यहाँ पर दसवां प्रश्न है कि what lesson do you draw from the lesson tea from Assam. Okay, और ये आपके ग्यारहवा क्वेश्चन है, इसमें आपको चैप्टर का नाम भी दिया गया है अमांडा। और ये आपके बारहवा क्वेश्चन है कि describe the scene of a feeding time of dog, इसमें आपको चैप्टर का नाम दिया गया है। और तेरहवा चैप्टर, तेरहवा प्रश्न आपके Griffin was rather a loveless person comment, इसमें आपको चैप्टर का नाम दिया गया है कि फुटप्रिंट विदाउट फिट। और ये आपके क्वेश्चन नंबर चौदह है आपकी कि does Bholi enjoy her first day at school. Okay, तो ये आपके भोली वाला जो चैप्टर है उसका क्वेश्चन दिया गया है। तो ये सारे क्वेश्चन आपको अच्छे से याद करने हैं। उसके बाद में पंद्रहवा क्वेश्चन है आपके read the passage given below and answer the questions that follow. तो ये आपके बेटा पैसेज दिया गया है, इस पैसेज को आपको अच्छे से पढ़ना है और इस पैसेज में टोटल आपको दो क्वेश्चन दिए गए हैं, तो दोनों क्वेश्चन के आपको सही आंसर लिखने हैं। उसके बाद में प्रश्न संख्या 16 है आपकी read the passage given below and answer that question, answer the question that follow. तो ये भी आपको एक पैसेज दिया गया है, इस पैसेज में भी आपको मात्र दो क्वेश्चन दिए गए हैं, दोनों क्वेश्चन के आपको सही आंसर लिखने हैं। उसके बाद में प्रश्न संख्या 17 है आपकी read the stanza given below and answer the question that follow. तो ये स्नाजा आपको पढ़ना है और इस स्नाजा में आपको दो क्वेश्चन दिए गए हैं, इन दोनों के आपको सही आंसर लिखने हैं। उसके बाद में अठारहवां क्वेश्चन है कि read the stanza given below and answer the question that follow. तो ये भी आपको एक स्नाजा दिया गया है और इसमें आपको दो क्वेश्चन दिया गया है, दोनों क्वेश्चन के आपको सही आंसर लिखने हैं। उसके बाद में सेक्शन सी है और सेक्शन सी के अंदर answer the following question in 100 word, यानी 100 वर्ड के अंदर आपको उत्तर लिखना है। इसमें क्वेश्चन नंबर 9 है आपकी draw a character sketch of Lencho. Lencho का आपको करेक्टर स्केच लिखना है और ये क्वेश्चन आपके ए लेटर टू गॉड इस चैप्टर का क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है और अथवा में भी क्वेश्चन दे रखा है आपको। उसके बाद में प्रश्न संख्या 20 है do you do you think the little of the story his first flight is apt how, और हिज, हिज फर्स्ट फ्लाइट, तो ये इस चैप्टर का क्वेश्चन दिया गया है, 3 नंबर का है। और what do you know about Coorg, Coorg of Kodagu, और ये आपके कुर्ग वाला जो चैप्टर है उसका क्वेश्चन दिया गया है। तो यहाँ पर देखिए चैप्टर का नाम भी लिखा हुआ है, तो आप इस को साथ साथ में इन क्वेश्चंस को लिख सकते हैं। और उसके बाद में यहाँ पर सेक्शन डी दिया गया है। सेक्शन डी में क्वेश्चन नंबर 23 है आपके, imagine you are Arjun living in Prabha Nagar, write a letter to your father requesting him to send you money to buy a cycle. यानी साइकिल खरीदने के लिए उसको पैसे चाहिए, तो अपने पिताजी को एक पत्र लिख रहा है, उसको थोड़े मनी की आवश्यकता है, तो इसके बारे में आपको क्या लिखना है, लेटर लिखना है। और इसके अथवा में भी आपको एक ईमेल दिया गया है, अगर आपको लेटर नहीं आ रहा है तो आप ईमेल वाला क्वेश्चन भी कर सकते हैं। और उसके बाद में क्वेश्चन नंबर 24, इसमें आपको राइट ए स्टोरी, आपको स्टोरी लिखनी है यूजिंग द आउटलाइन, जो आपको आउटलाइन दी गई है इनकी हेल्प से आपको एक स्टोरी लिखनी है। अगर आपको ये स्टोरी नहीं आ रही है तो अथवा वाली स्टोरी आप कर सकते हैं। और उसके बाद में क्वेश्चन नंबर 25 है आपकी, write a paragraph on the given visual aid. Word limit कितनी है इस पैराग्राफ की, 150 से 200 वर्ड में आप लिख सकते हैं। तो picture of a drawing drawing boy, okay. और इसके अथवा में भी आपको एक पैराग्राफ दिया गया है, अगर आपको ये नहीं आता है तो आप ये भी कर सकते हैं कि write a paragraph on the given visual aid, word limit है आपके 150 से 200 वर्ड। और इस डायग्राम को आप देख सकते हैं, picture of state museum of Rajasthan, इसके बारे में आप पैराग्राफ है वो लिख सकते हैं। अगर मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लीजिए।